स्वागत है आप सबका हमारी यूट्यूब चैनल फिर्डाम फेक्टी स्टटी में आज हम लोग पढ़ें एक कक्छा साथ गणित अभ्या साथ ए ठीक है इसमें का कुछ सवाल हम लोग पढ़ चुके हैं इसका हम लोग आगे नमवे से पढ़ेंगे इसके भाग दूसरे में तो इसका नौवा सवाल हमारा दिया हुए कि कितने समय में 350 रुपए दो सही एक बटा दो वर्स में प्रतिसत वार्सिक ब्याज की दर से मतलब यह आपका दर दिया हुआ से 350 रुपया हो जाएगा तो आपका जो जो चीट पता है वैसे जैसे हमने बताया वैसी करना जो जो चीट पता है उसको वैसे वैसे लिखेंगे ठीक हैं जैसे यहां पर आपका मुल्धन पता है मुल्धन लिखिए मुल धन आपका कितना है 350 तो 350 लिख दिजिए मिर्श्र धन बराबर आपका दिया हुआ है 380 380 लिखती दिजिए अब आपको एक चीज और पता है इसमें दर तो दर लिख दीजिए दर बराबर कितना दे दिया हमारा दो सही एक बट्टे में दो प्रतिसत इसको अगर करते हैं तो दो दुनिक चारिक पांच मतलब यहां पो जागा पांच बट्टे में दो प्रतिसत ठीक है अब देखिए समय आपका समय कितना है समय बराबर आपको नहीं पता है समय बराबर क्या है क्या है क्योंकि समय निकालन मिश्रिदन माइनस क्या हो जाएगा кино मुल थन तो हाके блок कि इतना दिया हुआ है थीलाध मारा ठीक में मूल थन कितना दिया पट यह करहे थी यह थे थीले हो यह जिप पचास आपढ़ को घटा हैं तो आएगा आपका 35 रुपए आपका जो ब्याज निकल करके आया वो आया 35 रुपए अब इस 35 रुपए का जब ब्याज आ गया तो आप निकाल सकते हैं सधारण ब्याज के सुत्र से इसका समय तो हम लोग लिखेंगे सधारण ब्याज बराबर ठीक ना सधारण ब्याज बराबर इस ब्याज को इस सधारन ब्याज बराबर यहां पर ब्याज बराबर यहां पर जाएगा मुलधन गुणे यहां पर जाएगा दर और गुणे यहां पर जाएगा हमारा कितना शम है और बटे में कितना हो जाएगा हमारा शौ अब जो जो चीज पता है उसको उस अस्थान पर लिखिए जहां जहां पता है जैसे सधारण ब्याज आपको पता है 35 दिया है इसके नीचे लिख दीजिए 35 ठीक है बराबर मुल्दन आपको पता है 350 इसके नीचे लिखिए 350 गुणे दर आपको पता है 5 बटे में 2 तो 5 बटे में 2 लिखिए ठीक है और गुणे यहां पर समय आपको नहीं पता है तो समय को ऐसी लिख दीजिए समय और बटे में 100 है तो 100 लिख दीजिए और 10 का 2 छुटा हुआ था तो 2 भी लिख दीजिए ठीक है यह हो गया ऐसे अब इसको क्या करिए कि इससे इसको कटा लेंगे हम लोग और यह 5 से कट जाएगा 5 दुना के 10 दो बार म यहां पहुझाएगा 35 और गुणे यहां पहुझाएगा हमारा समय ठीक है समय क्योंकि इस 4 का दोनों इधर गुणा हो गया मतलब कि 35 था यह 35 में 4 को गुणा हो गया अब यहां देखे गुणा है उधर क्या हो जाएगा भाग मतलब समय बराबर हो जाएगा हमारा यहां पह हुआ है कि 10 प्रतिसत वार्षिक प्याज की दर से कितने समय में इसमें भी समय पूछ रहा है 200 रुपए तीन गुने हो जाएंगे तो ध्यान से इसमें देखना है कि आपका दर दिया हुआ है कितना जितना दिया उसको लिखिए दर आपका पता है 10 प्रतिसत ठीक है आपका दूसरा मुलधन पता है आपको मुल धन ठीक न मुल धन आपका पता है 200 रुपए 200 मुल धन आपका 200 रुपए पता है तो आपको 1 चीज और भी पता चल गया मिश्ण। तो यहां पर लिखेंगे मिश्रधन मिश्रधन कितना आपका मतलब 200 मुल्धन है और गुणे इसके तीन गुणा हो जाता है मतलब मिश्धन आपका कितना हमारा 600 रुपए है आप समझ में आगे एचीज क्योंकि तीन गुणा है इसका 200 का तो दो गुणे दो, गुणे तीन, मतलब 200 कुणे तीन बडवर 600 रुपए है अब देखें जब आपको मुल्धन और मिश्धन पता है तो ब्याज निकाल सकते है आप ब्याज बराबर हमारा हो जाएगा मिश्रधन ठीक न? मिश्रःदन और माईनस के क्या हो जाएग हमारा ठीक है मुल्धन तो मिश्रधन आपका पता है 600 लिकला है और माइनस मुल्धन आपका 200 है तो आपका ब्याज निकल के आया वह हो गया 400 रुपए ठीक है ब्याज आपका क्या निकल के 400 रुपए अब आपको समय पता करना है कि कितने समय में तो समय लिखेंगे समय और पता है यहां ब्याज भी पता है और समय बस पता करना है तो आप डेलेटली लगा सकते हैं सदारन ब्याज का सुत्र तो यहां पो जाएगा सदारन ब्याज बराबर ठीक ना सदारन ब्याज बराबर ब्याज देखिए एक फार्मूला का यूज करिए सिंपल सा सदारन ब्याज चोड़िए आप गुड़ा भाग कैलकुलेशन करके इधर पच्छानतर करकर करके आप क्या कर सकते हैं कि इसको सॉल्फ कर सकते हैं यहाँ देखिए समय बराबर स्थारन ब्याज बराबर YAHां पो जागा मुलधन ठीक ना मुलधन और गुणे दर ठीक ना दर और गुणे यहाँ पहो जागा समय ठीक ना शमय और बट्टे का क्या हो जागा हमारा 100 अब देखिए यहाँ सधारन ब्याज है सधारन ब्याज आपको कितना निकल के आया 400 तो यह लिख दीजिये 400 अब बराबर मुलधन आपका कितना है 200 तो 200 लिख दीजिए गुणे दर आपका कितना है 10 तो 10 लिख दीजिए और समय निकालना है तो यह हो जागा समय ठीक ना अब बट्टे का क्या होता है 100 तो 100 कर दीजिए 0000 कर जाएगा 12 में 10 का गुणा करेंगे हो जाएगा 20 यहां पर हो जाएगा हमारा 400 और बराबर यहां पर हो जाएगा 20 गुणे हमारा अब एक चिज़ और बताया थे कि जब गुणा है तो उधर देक क्या हो जाएगा भाग मतलब समय बराबर कितना हो जाएगा हमारा 400 और बटे में हो जाएगा हमारा 20 0 से 0 कर जाएगा 2 से कटा देंगे ति यहां पो जाएगा हमारा 20 वर्स और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा हमारा सवाल हमारा दिया हुआ है कि किसी वस्तू का अंकित मुल्य पता है अंकित मुल्य छपा हुआ मुल्य ठीक ना आपको पता है पांच सुरुपए है पर उस पे मतलब वह दस प्रतिस बट्टा पर बेचता है तो जो भी बट्टा लगता है वो अंकित मुल्य पर लगता है simple सा यह सवाल है आपका बिक्राय मुले आपको बताना है तो पहले हम लोग लिखेंगे क्या चीज कि आपको जो चीज पता है उसको लिखे वस्तू का अंकित मुले ठीक न यहाँ आप लिखेंगे वस्तू ठीक न बहुत ही बारी की से बता रहा हूँ बहुत सुलो बता रहा हूँ ता कि आपको समझ में आ जाएगा वस्तू का अंकित मुले बराबर ठीक न अंकित ठीक है मुले बराबर मुले बराबर यहाँ पर 500 रुपए ठीक है न अब लिखेंगे क्या चीज कि बट्टा की दर या पर बट्टा बराबर वस्तू के मुले पर बट्टा बराबर मुले पर बट्टा बराबर ठीक बट्टा बराबर आपका है 10 प्रतिसत आपका जितना है उतना लिख दीजिए अब आपको निकालना है कि बट्टे की रासी बट्टे की रासी कितनी होगी वो निकालने होगा तो बट्टे की रासी बरावर रासी इस कल्टू यहाँ पो जगा 500 पर 10 प्रतिसत की छूट है तो 10 प्रतिसत हटाने के लिए नीचे 100 से भाग देते हैं और ये 0 ये 0 ये 0 ये 0 ये 0 ये 5 में 10 का गुणा करेंगे तो बट्टे की जो रासी आएगी वो 50 रुपए आगी अब हैं 50 रुपए पता है तो आपको ये चीज़ पता चल गया कि विक्रे मुल्य मतलब कि 5 रुपए उसका अंकित मुल्य है पचास रुपए च्खूट दे रहा हो उस पे तो मुल्य कितना हो जा रहा है तो यहाँ पे लिखेंगे बिक्रे मुल्य बराबर ठीक ना इसका सुत्र लिखिएगा है बिक्रे मुल्य बराबर ऐसे तो आपको आंसर पता चली किया होगा बिक्रे मुल्य बराबर यहाँ पे लि दोनों घटाने के बाद जो आएगा वो हो जाएगा 450 रुपे है और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर तो इस तरीके से ग्रहावा सवाल वा खतम 12 सवाल हमारा दिया हुआ है कि एक घड़ी का विक्रह मुल्य 420 रुपे है वो 25 प्रत्सत बट्टे पर बेची गई मतलब 420 रुपे मुल्य की घड़ी है उसको 25 प्रत्सत बट्टे पर बेची गई तो उस घड़ी का अंकित मुल्य बताना है यहां भी आपको विक्रह मुल्य पता है अंकित मुल्य नहीं पता है तो मालनेंगे कि माना घड़ी का अंकित मुल्य ठीक है घड़ी का अंकित मुल्य बराबर अंकित ठीक न मुल्य बराबर मुल्य एक्स रुपे है एक्स रुपे है अब एक्स रुपे अंकित मुल्य है बाद घड़ी का मुल्य ठीक ना घड़ी का मुल्य बराबर मुल्य ठीक ना मुल्य कितना हो जाएगा हमारा 420 रुपए हो जाता 25% बट्टा देने के बाद क्या हो जाता अब आपको क्या करना है कि हम लोग का पहले लिखेंगे यहाँ पर प्रष्ण के नुशार लिखेंगे प्रष्णा नुशार ठीक है न तो पृश्णा अनुशार में आप का मोली जो दिया हुआ है 1 रुपए और एक्स रुपए पर ही आपका एक्स का मतलब एक्स उर्पे के एक्स पर पचीस प्रतिज़त का बट्टा देता है बट्टे में परत्साथ खटाने के लिए यहां पर क्या करेंगे सौ से हम लोग भाग देते हैं तो आपका निकल के आता है चार सो बीस ठीक है अब समझ में आ गया तो अब देखिए इसको हम आपका घटाने के बाद जो निकल के आएगा वह जाएगा तीन एक्स बटे मो हो जागा 4 बराबर रहा हो जागा 420, अब ये 4 से इसको गुणा करेंगे, 3 से इसमें भाग देंगे, क्यों हो देखिए ? 4 से इसमें गुणा करेंगे, यहाँ पो जागा 4, 120 गुणे यहाँ हो जागा 4 यह गुणा है इन दोनों के बीच में उदर जाके भाग हो जाएगा मतलब यक्ष इसकल टू 420 और गुणे हो जागा 4 बटेम हो जागा हमारा 3 अब 3 से इसको कटाएगे तो 3 कम 3 और 3 चोग के 12 140 में 4 करेंगे तो यक्स बराबर 1446 55560 रुपए तो याद रखिएगा इसका जो Hansa हो वह पांसो साथ रुपए और यक्स हम लोग क्या माने हैं अंकृत मुलिये तो इसका जो तेरह हमा सवाल हमारा दिया हुआ कि एक सिलाइ मसीन का अंकित मुल्य आठ सो तीस रुपए है यदि उस दुकांदार ने ग्राहा को 20 विरसत बट्टा देने के बाद मसीन का विक्राय मुली ग्याद करना है तो लिखेंगे अंकित मुल्य बारावा ठीक न मसीन का अंकित मुल् हमारा आठ सो तीस रुपए ठीक है आठ सो तीस रुपए और यहां पर दुकांदार मतलब ग्राहा का बट्टा मतलब यहां पर देंगे इसको हम लोग दुकांदार को बट्टा मतलब कि बट्टा के बाद मुल्य बरावर या पर बट्टा बरावर ठीक ना बट्टा देता ह देता है बराबर 20 प्रतिसद 20 प्रतिसद बट्टा देता है बराबर नत लिखे 20 प्रतिसद बट्टा देता है ठीक न देता है बट्टा बराबर 20 प्रतिसद ठीक है तो अब एक रहे मुले बराबर यहाँ पर लिख सकते हैं या फिर बट्टा के बाद मुले बराबर या बट् बट्टे का मुल्य बड़ावर इसकल तू आठ सो तीस और गुणे का हम पो जगा बीस बट्टे में सो क्योंकि बिस प्रत्सा थी इसको जीरो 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 इसको गुणा कर लेंगे तो आपका निकल करके आ जाएगा दो त्याएं छे आव आठ दुना के सोला मतलब एक स तो 66 रुपे की क्या करतेता है वो मुल्य का बट्टा देता है तो मसीन का बिक्रय मुल्य बड़ावर यहां पर हो जाएगा क्या चीज अंकित मुल्य ठीक ना अंकित मुल्य मुल्य और माइनस बट्टा मुल्य ठीक ना यहां पर लिख दीजिएगा बट्टा मुल्य ठीक है इस तरीके से अंकित मुल्य आपका आओ जाएगा 830-2 मुली कितना हमारा 106-6 दोनों को घटा देंगे तो आपका हो जागा 10 में से 6 गया 4 और यहां बच गया 2 मतलब 12 में से 6 गया 6 और यहां बच गया 7 7 में से 1 गया बच गया 6 मतलब 664 रुपए और यही इसके क्या हो जाएंगे आंसर हो जाएंगे जोदाहमा सवाल दिया हुआ एक पुस्तक का अंकित मुले 75 रुपए है एक पुस्तक का जो अंकित मुले है वो 75 रुपए है और बोला है कि और दुकंदार ने 60 रुपए में बेच दिया वह कितने प्रसत का छूट पाया तो सबसे पहले जो चीच पता है उसको लिखिए पु बिक्राय मुले इसका है मुले उसका 70 रुपए है विक्राय मुले आपका 60 रुपए है तो कितने प्रसत मतलग कि बट्टा अमली निकालेंगे कि बट्टा बढराबर यहाँ ठीक ना ISCALT 2 यहाँ पो जागा अंकित मŁले अंकित यहाँ ऊहाँ पो जागा मुले और माइनस यहां पर जाएगा विक्राय मुल्य ठीक है विक्राय मुल्य तो अंकित मुल्य आपका कितना दिया हुआ है 75 और माइनस आपका विक्राय मुल्य कितना दिया है 60 तो यहां पर बट्टा आपका निकल कहा जाएगा 15 रुपए तो आप डिरेटली यहां पर बट्टे प्रत्सत न अंकित मुले तो आपका यहां पहुजाएगा कितना बट्टा हमारा कितना 15 और गुणे यहां पहुजाएगा 100 और अंकित मुली कितना तो हमारा 75 तो 75 कर लिजे इसको कटाएगे 15 से 5 बार में कट जाएगा 5 से इसको कटाएगे तो यहां पहुजाएगा हमारा 20 प्रतिसत जो क या बट्टप्रसत आएगा मतलब कि बट्टा प्रसत अब लिख सकते हैं कि बट्टा प्रसत बराबर 2 बराबर 20 प्रतिसत यही आपका क्या होजाएगा하신 vra नहीं एक Tradition का अंकित मुले यहां पे 500 रुपए थथा ग्राहा को 450 रुपलफ्द है तो बताए उस पे कितने प्रत्सत बट्टा दिया जाता है तो लिखेंगे कि रेडियो का अंकित मुले ठीक ना रेडियो का अंकित मुले अंकित मुले मुले यहां पर हो जागा 500 रुपए तरह ग्राहा को दिया गया बराबर ग्राहा को दिया गया या फिर बिक्रे मुले ग्राहा को दिय अच्छा रहेगा आपको यहां पर ग्रहा को हटा के बिक्राय मुल्य होगा तो बिक्राय मुल्य बराबर यहां पर लिख दीजे बिक्राय मुल्य बराबर यहां पर जागा 450 रुपए तो हम लोग सकते हैं इसके लिए कि बट्टा दिया बराबर या बट्टा बराबर बट्ट मुल्य भिक्राय मुल्य उन्हें छूट देने के बाद अंकित मुल्य आँप पॉय प्रसत ब्टब समस्कारीजुन कि भठाने के बाद आ जागा पचास रुपए तो यह वह बटत अजीए प्रतस लिखेंगे आप सुत लगा सकते हैं यहां पर है के बट्ट तीना घसतं प्रचत बराबर यहां पहु stairs बट्ट अ मतले हम सब मेंहों और जोग ₹ हमारा कितना यहां पहु आगर ए designation लिखते हैं तो बट्टा और पराव पचास दिया हूँआ ठीक है यह मत समझे गए अTना है 50 रुपए गुणffer आंकित मुल्य हमारा है 500 जीरो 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 कर डींगने 15 हो कट कर लेंगे 5 एकम पांच मतलब यहां पहु जाएगा हमारा 10% क्योंकि एक तो हाँ यहां 0 लग जाएगा 10% और यहीं इसका क्या हो जाएगा बट्रा हो यह इसका आंसर हो जाएगा अगला सवाल हमारा दिया हुआ है कि एक संदूक का बिक्राय मुल्य दिया हुआ है 14 रुपए दुकंदार ग्राहा को 30% बटा प्रदान करता है तो संदूक का अंकित मुल्य ग्यात करना है तो जैसे हम लोगोंने 12 सवाल लगाय था जश उसी तरीके से इस सवाल को भी हम लोग लगाएंगे यहाँ पर माल लेंगे कि माना संदूक का अंकित मुल्य बराबर यहाँ पर लिखेंगे संदूक का अंकित मुल्य ठीक ना अंकित मुल्य मुल्य आपका दिया हुआ है X रुपए X ठीक है न अब दीके संदूक का अंकित मुल्य X रुपए है और बट्टा प्रत्सत बराबर मतलब संदूक का बट्टा प्रत्सत लिख देंगे संदूक का यहाँ पर लिखेंगे संदूक का बट्टा प्रत्सत ठीक न बट्टा प्रसत या 30 है दियावत 30 प्रसत लिख दीजिएगा ठीक है अब इसमें क्या करते हैं कि आपको इसमें एक थोड़ा सा काम करना पड़ेगा कि अंकित मुली ये है इस पर 30 प्रसत कर छूट देता है मतलब देखिए आप प्रशन के अनुशार करेंगे प्रशना रुपए ठीक न यह हो जाएगा 1400 रुपए या वे डिरेटल लिख सकते हैं विक्रे मुले बराबर यह सुद लगा तकते हैं एक्स माइनस एक्स गुणे 30 बट्टे में 100 ठीक है लेकि ऐसा कर लेंगे या आप देखिए इसमें क्या कर सकते हैं जीरो से इसको कटा देंगे ज ढुर कतरी होगा बराबर यहांपर देया वहारा 14 तो 400 कर लीजिये ठीक है अब देखिए इसके आगे करते हैं हम लोग तो यहांपर देखिए इसमें खटाए कितना हो जागा 10 में से 13 गे 7 1 बट्टे में यहांपर जागा हमारा 10 और बराबर यहां पर जागा 14 100 ठीक है नहा चौदा सो अब देखिए इसको दस से इसमें गुणा करेंगे तो यहां पो जागा साथ येक्स बराबर यहां पो जागा चौदा और गुणे यहां पो जागा दस और यहां पो जागा साथ गुणा हो दर यहां भाग मतलब येक्स बराबर यहां पो जागा चौदा सो और दो हजार रुपए क्योंकि दस का गुणा करेंगे जीरो बढ़ जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा दो हजार रुपए और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर तो इस तरीके से 16 सवाल हुआ खतम और यदि आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज ल सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें